तो आमतौर पर आप भी ट्रेन से सफर करते होंगे, संभव है कि चलती ट्रेन में पेंट्री से खाना भी ऑर्डर करते होंगे, लेकिन क्या पेंट्री से मिलने वाले खाने की कीमत की जानकारी है आपको? ज्यादातर लोगों को इसके बारे में रेलवे या फिर IRCTC की ओर से पूर्व में कोई आधिकारिक जानकारी नहीं दी जाती है और इसी का फायदा उठाकर पेंट्री कोच से खाना बेचने वाले यात्रियों से ऊंची कीमत पर जो खान, खाने की कीमत है, दाम है, वो वसूल रहे हैं। और इसी पर हमारी मुहिम है आज दिन भर जो जारी रहेगी। हमारे साथ हमारे दो सहयोगी हैं, उनसे जरा समझने की कोशिश करते हैं कि ये किस तरीके की मनमानी चल रही है ट्रेनों में। हमारे साथ दो खास हमारे जो संवाददाता है, जी मीडिया संवाददाता अमरीश पांडे और जी मीडिया संवाददाता नीरज राय हमारे साथ है। लेकिन सबसे पहले पूरी खबर को समझना बेहद जरूरी है। नीरज, आपसे जानना चाहते हैं कि जिस तरीके से हमने खबर दिखाई और जो हमने एक रेट लिस्ट भी देखा है, उसमें साफ तौर पर पता चल रहा है कि स्टेशन पर जिस खाने का दाम मानिए सत्तर रुपए है, वही ट्रेन में आपको अस्सी रुपए का खाना मिलता है। तो IRCTC तो सरकारी कंपनी है, फिर ट्रेन में इस तरह की लूट कैसे की जा रही है?
देखिए, ट्रेन में जब भी कोई यात्रा करता है तो ट्रेन की तरफ से या रेलवे की तरफ से या IRCTC की तरफ से कोई ऐसा प्राइस लिस्ट नहीं लगाई जाती है ट्रेन में, या फिर पेंट्री कार की तरफ से भी नहीं बताया जाता है कि इस फला चीज का क्या कीमत है। और इसी बात का फायदा उठा रहे हैं वेंडर। और जब भी आप खाना मंगाते हैं, मैं उदाहरण के तौर पर मैं आपको बता दूं कि जैसे वेज थाली है IRCTC का, जो आप पेंट्री कार से मंगाते हैं, तो रेलवे की तरफ से उसकी कीमत अस्सी रुपए तय की गई है, जिसमें कि चावल, दाल, रोटी, मिक्स वेज एक रहेगा, दही और अचार रहेगा। लेकिन इसकी कीमत उसने उन्होंने अस्सी रुपए तय की है। लेकिन जब आप ऑर्डर करेंगे तो आपको एक सौ बीस रुपए से लेकर एक सौ तीस रुपए कोट किया जाएगा। और जब भी आप पूछेंगे कि भाई ये तो बहुत ज्यादा लग रहा है, तो बोला जाएगा कि नहीं नहीं, यही दाम तय किया गया और आपको यही दाम पर लेना होगा। आप जब बोलेंगे कि नहीं हम इस दाम पर नहीं दे पाएंगे, हमको सस्ते दाम पर दो, तो बोलेंगे कि नहीं तब आप ऑर्डर मत लीजिए और आपको खाना नहीं दिया जाएगा। और ये जो चीजें हैं ये एक तरह से लंबे, मतलब बहुत लंबे समय से किया जा रहा है। और आप कभी भी यात्रा करेंगे, किसी भी दूरी में जाएंगे, तो आपको पेंट्री कार की तरफ से कभी भी वाजिब कीमत पर, यानी कि जो जो अस्सी रुपए प्रति प्लेट की कीमत है वेज थाली का, वो कभी नहीं मिलेगा।
बिल्कुल, तो overcharging साफ तौर पर की जा रही है। लेकिन नीरज, एक बात बताइए, अगर साफ जानकारी नहीं है, ट्रांसपेरेंसी नहीं है खाने के दाम को लेकर, क्या इस पर शिकायत हुई है? रेलवे का रिस्पॉन्स शिकायत में क्या आया है? कोई सुनवाई की गई है इन शिकायतों की अब तक?
देखिए, हमारे हमारे पास बहुत सारे दर्शकों की शिकायत आ रही थी और हमने इसी शिकायत को लेकर के सोचा कि क्यों ना एक तरह से हम यात्रा करें और खुद जाकर के चेक करें कि कैसे ये सारी चीजें हो रही हैं। तो हमने खुद यात्रा की और देखा कि वाकई इस तरह की चीजें हो रही हैं। हमने जब इस तरह की वाकया सामने आया तो हमने इसको रेलवे के सामने उठाया और ट्वीट किया रेलवे को कि वाकई रेलवे इसको किस तरह से संज्ञान ले रहा है। रिस्पॉन्स काफी अच्छा था, रेलवे ने तुरंत उसको रिस्पॉन्स किया, बोला गया कि नहीं आप डिटेल दीजिए और हम इस पर कार्रवाई करेंगे। कार्रवाई भी हुई। कार्रवाई ये हुई कि जो IRCTC जो पेंट्री कार का मैनेजर था हमारे पास आ गया और जाकर के उसने सारी बात बताई कि आपने क्यों शिकायत की, हम क्यों इतना ज्यादा कीमत वसूल रहे हैं, लेकिन और जस्टिफाई नहीं कर पा रहा था कि इसकी कीमत ज्यादा वो क्यों ले पा रहा है। वो उदाहरण के तौर पर बता रहा है कि हम इससे पनीर की सब्जी एक जोड़ दे रहे हैं और इसीलिए हम आपसे ज्यादा कीमत ले रहे हैं, लेकिन क्या पचास रुपए पनीर की कीमत होती है, पनीर की सब्जी की कीमत होती है? और इसी चतुराई में धीरे से उन्होंने क्या किया कि दही को हटा दिया मेन्यू में से। तो सवाल यहाँ पर यह भी उठता है कि जब आप एक मेन्यू डिसाइड कर दिया है कि उसमें ये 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 चीज दी जाएगी अस्सी रुपए में, तो फिर उस मेन्यू के साथ छेड़छाड़ क्यों किया जा रहा है? और इसी वजह से जब हमने खाने की शिकायत की तो रिस्पांस लिया गया, बाद में मुझे अस्सी रुपए पर खाना दे दी गई। लेकिन क्या सवाल यहाँ पर यह उठता है कि क्या सभी लोग अस्सी Twitter पर जाकर शिकायत करेंगे, क्या सभी लोग जाकर के खाने के लिए मदद, रेल मदद पर जाकर शिकायत करेंगे तभी उनको वाजिब दाम पर कीमत में खाना मिलेगा? ये सबसे बड़ा सवाल है। कोई भी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग सिस्टम रेलवे की तरफ से नहीं बनाया गया है कि जब इस तरह से एक शिकायत आती है तो उस पर रेलवे क्या कार्रवाई करेगा ताकि एक आगे के लिए मिसाल बन सके।
बिल्कुल बिल्कुल नीरज, यही यही मैं आपसे समझना चाह रही थी। आपने खुद भी देखा, समझा किस तरीके से गड़बड़ी हो रही है, ज्यादा दामों में खाना बिक रहा है रेलवे में, वेंडर्स मनमाने दाम वसूल रहे हैं और उनके पास खुद भी जस्टिफिकेशन नहीं है कि आखिरकार ये दाम किस बात के वो ले रहे हैं। थोड़ा बहुत मेन्यू में उन्होंने बदलाव किया और उसके दाम उन्होंने चार्ज कर दिए। तो सवाल यही है कि रेलवे के इतने फुल प्रूफ होने के बावजूद इस तरह की गड़बड़ी हो कैसे रही है?
देखिए, रेलवे का जो कामकाज है, जो मैंने नोटिस किया है, वो एक तरह से ऐसा लग रहा है कि वो लग्गी से पानी पिला रहे हैं। मसलन कि मैंने शिकायत की तो व्यक्तिगत तौर पर मेरी शिकायत सुनी जाती है और उसका रिजॉल्व किया जाता है। यानी कि जब मैंने overcharging की शिकायत की तो रेलवे की तरफ से उसको सुनवाई की गई और बाद में मुझे अस्सी रुपए पर खाना उपलब्ध करा दिया गया। लेकिन मेरे सामने ही उसी ट्रेन में एक सौ बीस से एक सौ तीस रुपए पर सेम खाना बेचा जा रहा था। मेरी शिकायत के बाद उस पर कार्रवाई एक तरफ चल रही है, मैनेजर आकर मेरे सामने बैठा हुआ, लेकिन सामने के पैसेंजर से एक सौ बीस से एक सौ तीस रुपए वसूले, वसूला जा रहा है। ये समस्या सबसे बड़ी है। तो उनको कहां से इतनी हिम्मत आ जा रही है कि शिकायत के बावजूद वो जाकर के इस तरह का स्टेप ले रहे हैं और उस तरह के गलत कार्रवाई, गलत कामों पर रोक नहीं लग पा रही है।
हम्म।